Everyone, welcome again in my YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं covid 19 के बारे में, कोरोना वायरस के बारे में डिस्कस करेंगे, Causes, Symptoms, प्रिवेंशन सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। एज पर ये ट्रेंडिंग टॉपिक है तो तुम्हारे एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। इसके साथ साथ मेडिकल स्टूडेंट होने के नाते तुम्हें इसकी नॉलेज भी होना ज़रूरी है। तो कम्प्लीटली हम डिस्कशन आज इसी पे होने वाला है कंप्लीट वीडियो में। एंड ये वीडियो देखने के बाद तुम एवरीथिंग क्लियर हो जाएगा एंड तुम्हें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्लियर हो जाएगा कि अगर एग्जाम में पूछा जाता है, मोस्ट प्रोबेबली इस बार का नर्सिंग एग्जाम्स होंगे उनमें पूछा जाएगा। अगर ये पूछा जाएगा तो तुम्हें कैसे लिखना है सब कुछ वो वीडियो में मैं तुम्हें बताने वाली हूँ। तो वीडियो को तुम्हें देखते चलना है लास्ट तक। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं, अगर तुम्हारे एग्जाम में पूछा जाता है तो सबसे पहले तुम्हें इसका इंट्रोडक्शन टाइप थोड़ा सा लिख देना है स्टार्टिंग में। तो तुम क्या लिखोगे वो तुम्हें मैं बता देती हूँ। सबसे पहले कोरोना वायरस के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना है। The word corona virus is term to describe a large set of virus. तुम्हें पता है कंप्लीट सेट ऑफ वायरस है कोरोना वायरस, जो कोज करते हैं इलनेस, स्पेसिफिकली रेस्पिरेटरी इलनेस जो कोज करते हैं। And there are different type of corona virus, different different type के कोरोना वायरस होते हैं। Today we are experiencing expressing corona virus, मतलब आज भी हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं corona virus outbreak that is COVID nineteen. ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है कि COVID nineteen stand for the corona virus disease disease two thousand nineteen. Covid nineteen में यहाँ पे नाइनटीन का मतलब है टू थाउजेंड नाइनटीन में स्टार्ट हुआ, इस वजह से नाम दिया गया। Is caused by a new type of corona virus that has been transmitted in human until now. अब से पहले ही ह्यूमन में ट्रांसमिट नहीं होता था। ठीक है, एंड इसके बारे में थोड़ा सा, इसके बारे में लिखने के बाद तुम्हें लिखना है इसका ओरिजिन, ओरिजिन, ओरिजिन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि where do they come from, कहाँ से ही कोरोना वायरस आया है। तो corona virus come from the animals, animals that are infected with corona virus can transmit them to humans. Once the virus is transmitted to humans, human can start spreading virus to other humans and this leads to an outbreak. कि एनिमल से स्टार्ट होके ह्यूमन में आया, then human से यहाँ पे कुछ उसकी जो मतलब स्ट्रक्चर वगैरह में चेंजेस किए गए। पहले ये ह्यूमन में ट्रांसमिट नहीं होता था, एनिमल से अभी चेंजेस करके ह्यूमन में ट्रांसमिट कर दिया गया, then human से अभी ह्यूमन में ईजिली ये ट्रांसमिटेबल है, ट्रांसमिट हो जाएगा and this lead to an outbreak. And इसके साथ साथ थोड़ा सा हमें ओरिजिन लिखने के साथ साथ एग्जाम्पल दे देना है कि for example COVID nineteen is not first corona virus outbreak की वगैरह वगैरह थोड़ा सा लिख सकते हो। जैसे कि हमें पहले भी कुछ आउटब्रेक्स देख चुके हैं, like M E R S virus हो गया, सारास वायरस हो गया। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा लिख सकते हो। एंड तुम्हें पता होगा कि covid 19 जो है पहले भी हम पढ़ते थे, बट ये इतना ज़्यादा सीवियर नहीं था। अब थोड़ा सा मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस इसमें हो गए हैं, जिसकी वजह से ये लिखने के बाद तुम्हें लिखना है What increase your risk for developing COVID 19 की रिस्क फैक्टर क्या है, यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें हैं जो यहाँ पे रिस्क डेवलप करते हैं, मतलब covid 19 होने के तुम्हें रिस्क हो जाते हैं किन चीज़ों से। तो प्रोवाइडिंग केयर और the close contact with someone with the corona virus, example family member, health care worker, उनके क्लोज कॉन्टैक्ट में आना जिनको कोरोना वायरस है ऑलरेडी, फर्स्ट यहाँ पे हम रिस्क फैक्टर कंसिडर करेंगे। सेकंड रिस्क फैक्टर कंसिडर करेंगे कि हमें ट्रैवल करेंगे एरियाज विद वायरस, मतलब जहाँ पे हम ट्रैवल करें, मतलब जहाँ पे ज़्यादा वायरस स्प्रेड हो रहा है वहाँ पे हम ट्रैवल कर रहे हैं। लिविंग इन अ एरिया या फिर आस पड़ोस में हमें कहीं किसी को कोरोना है, close contact with the people who have been, मतलब जिन जिनको कोरोना है उनसे दूर रहना, ये रिस्क फैक्टर हो सकता है। ये दो बातें तुम्हें लिख देना। इसके साथ साथ the work closely with the animals that have the virus, ये भी बात तुम्हें तो थोड़ी सी नीचे से लिख देनी है। तो ऐसे बना के तुम्हें पाँच छः यहाँ पे रिस्क, रिस्क फैक्टर्स लिख देने हैं। एज पर तुम्हें पता होगा कि रिस्क फैक्टर कौन से हैं, अभी तुमने देखे होंगे covid में सबने एक्सपीरियंस किया है इसको। तो रिस्क फैक्टर तुम्हें पाँच छः बना के लिख देने हैं। एंड रिस्क फैक्टर में तुम्हें पहले वो रिस्क फैक्टर लिखने हैं जो यहाँ पे मोस्ट प्रोमिनेंट, मतलब जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है एंड रिस्की है वो तुम्हें ऊपर लिख देने हैं, जिससे एग्जामिनर तुम्हें अच्छे मार्क्स देगा। देन यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे how deadly is the COVID 19 compare to other virus outbreaks. तो यहाँ पे हम थोड़ा सा डिस्कस कर चुके हैं, ये तुम्हारी मर्जी कर सकते हैं, ये तुम्हारी मर्जी है, तुम लिखो इसको ना लिखो, ये ये जस्ट नॉलेज पर्पज़ के लिए कि COVID 19 is not deadly as यहाँ पे सारास और मारास की तरह। ऑलमोस्ट 80% ऑफ पेशेंट जिनको covid 19 होता है वो माइल्ड डिजीज से यहाँ पे सफ़र करते हैं एंड रिकवर कर सक कर जाते हैं। एंड 40% जो केसेस होंगे वायरस के वो सीवियर डिजीज कोज करते हैं, like pneumonia and shortness of breath उनमें हो जाती है। 80% में तो माइल्ड ही हो जाता है, वो कम्प्लीटली रिकवर हो जाते हैं जल्दी ही, बट 14% केसेस में pneumonia and shortness of breath हो जाती है, तो उनको रिकवर होने में टाइम भी लगता है एंड एज पर और भी यहाँ पे कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। एंड 5% ऑफ पेशेंट को होगी ज़्यादा ही critical disease including the respiratory failure, septic shock और मल्टी ऑर्गन फेलियर भी यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड 2% ऑफ the reported case में वायरस जो होगा फेटल होगा and risk of death increase the older you are. तो 2% ऑफ केसेस जो होंगे वायरस जो जिनको वायरस होगा 2% जो केसेस होंगे वो फेटल होंगे, कैन कोज द डेथ। तो ये हमने देख लिया कि कितने परसेंट क्या रहता है, मतलब how deadly is other virus के कंपेरिजन में इसका हमने कंपैरिजन देख लिया कि वो कोरोना वायरस कितना यहाँ पे हार्मफुल है, तो ये हमने देख लिया। अभी हम बात करें कि ट्रांसमिशन, मोड ऑफ ट्रांसमिशन यहाँ पे क्या रहने वाला है। तो कंप्लीट मैं जैसे तुम्हें बता रही हूँ ऐसे ही तुम्हारे तुम्हें इस सीरीज़ में लिखते चलना है। तो how covid 19 is transmitted, तो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट होंगे। It seems the virus is primarily spreaded by the droplets.
तो सबसे पहले तुम्हें लिखना है कि रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से यहाँ पे स्प्रेड हो रहा है, when a person cough, sneeze वगैरह वगैरह तुम्हें लिख देना है कि रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट ट्रांसमिट होंगे covid 19 पेशेंट से नॉर्मल पर्सन में, तो ऐसे ट्रांसमिट हो जाएगा। फर्स्ट हमें लिखना है रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट। सेकंड हमें लिख देना है contact, when a person is COVID nineteen होगा, कफ स्नीज करेगा, वाटर ड्रॉपलेट्स वगैरह अगर हम उसके कॉन्टैक्ट में आते हैं तो हमें भी होने के चांसेस जो है हो जाते हैं। थर्ड हमें लिख देना फीको ओरल रूट से भी ट्रांसमिट होने के चांसेस होते हैं। तो तीन हमें लिख देने, इसके साथ साथ तुम खुद भी कुछ इसमें ऐड कर सकते हो, बट प्राइमरी इनको रखना जो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एंड एग्जामिनर जब चेक करे तो उसको भी लगे कि तुम्हें कुछ आता है। Then तुम्हें लिखने लिखना है इंक्यूबेशन पीरियड, covid 19 का इंक्यूबेशन पीरियड कितना यहाँ पे रहने वाला है। The incubation period is when a person first start showing sign and symptom from a time to exposure. तो तुम्हें पता है कि इंक्यूबेशन पीरियड तुमने पढ़ा होगा। इंक्यूबेशन पीरियड होता है कि जब हमें कोई डिसीज के मतलब कि साइन एंड सिम्टम अपीयर होने स्टार्ट हो जाते हैं, उस टाइम पीरियड जब तक अपीयर नहीं होते, स्टार्ट मतलब आगे हमें हो चुका है बट वो virus particular disease but sign symptom नहीं आए हैं, जब तक साइन सिम्टम आ जाते हैं उस कंप्लीट पीरियड को इंक्यूबेशन पीरियड बोलेंगे। तो इंक्यूबेशन पीरियड के बारे में अगर हम बात करें तो incubation period seems to be minimum of two days up to fourteen days. दो दिन से स्टार्ट होकर 14 डेज तक इंक्यूबेशन पीरियड रहता है covid 19 का। This is why people are being quarantine for the two weeks, ठीक है, तो इस वजह से दो वीक्स के लिए क्वारंटाइन भी किया जाता है। This is because of the trends that the time period when the people start sign and symptoms, ये तुम ऑलमोस्ट साइन और सिम्टम जब स्टार्ट हो जाते हैं तभी हम क्वारंटाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे तुम लिख सकते हो कि ऑलमोस्ट इसका इंक्यूबेशन पीरियड टू डेज से स्टार्ट होकर फोर्टीन डेज तक रहता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is sign and symptom most important है। तो साइन एंड सिम्टम जो सम पेशेंट्स होंगे, जो मैंने तुम्हारे साथ डिस्कस किया, सम पेशेंट्स जो होंगे वो माइल्ड ही यहाँ पे इससे डिजीज से वो सफ़र करते हैं, तो वो पेशेंट्स होते हैं may be asymptomatic without symptoms, उनको कुछ भी सिम्टम शो नहीं करता। कई कई पेशेंट को तो पता तक नहीं चलता है कि उनको covid हुआ भी था, बट they are still, ठीक है, स्टिल वो पॉजिटिव हैं। फीवर, इसके साथ साथ तुम लिख देना कि fever, cough, cold, shortness of breath, sore throat, fatigue and ये वगैरह जो साइन एंड symptoms हैं ये तुम्हें सारे लिख देने हैं। जो कॉमन कोल्ड के हैं ये तुम्हें सारे लिख देने, इसके साथ साथ शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ तुम्हें देख लिख देना है। And testing is needed to confirm a diagnosis of COVID nineteen. तुम्हें पता है कि Test जो होगा वही कंफर्म करेगा कि covid 19 है या नहीं है। कई बार कॉमन कोल्ड को भी हम ज़्यादा यहाँ पे अगर फीयर ले लेते हैं तो कॉमन कोल्ड को भी हम कंसिडर करने लग जाते हैं कि covid 19 है। तो कन्फर्मेटिव जो Test होगा, डायग्नोसिस होगा, वो यहाँ पे कंफर्म करने वाला है। अगर हम बात करें टेस्टिंग ऑफ covid 19, तो टेस्टिंग यहाँ पे कैसे होगी, तो रियल टाइम पीसीआर Test होगा। Real time PCR test will assess and detect the genetic material of COVID-19 virus.
Real time PCR test जो होगा वो covid 19 को यहाँ पे डिटेक्ट करने वाला है। तो ये तुम्हें याद रख लेना है। Test तुमसे, तुम्हें लिखना है अगर तुम्हारे एग्जाम में आता है, अगर तुमसे कोई पूछ भी लेता है तो भी तुम्हें बताना है कि real time PCR, PCR technique तुम्हें पता होगा, polymerase chain reaction, real time PCR test हम इसके लिए परफॉर्म करेंगे। अगर प्रिवेंशन के बारे में बात करें तो प्रिवेंशन का तुम्हें लिख देना है कि प्रिवेंशन मेजर एंड एजुकेशन के बारे में। इससे तुम्हें हेल्थ एजुकेशन में तुमसे पूछा जा सकता है कि क्या यहाँ पे हम क्या प्रीफर करेंगे covid 19 के पेशेंट को या उसके फैमिली मेम्बर को, एक नर्स क्या यहाँ पे बोलेगी कि क्या आपको करना चाहिए। तो ये बात कॉमन सेंस की है, तुम्हें खुद से सोच के लिख देनी है कि एक प्रॉपर डिस्टेंसिंग वगैरह वगैरह रखे एंड मास्क वियर करे, ये सारी बातें तुम्हें लिख देनी है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हुआ मैं बताती हूँ। हैंड वॉशिंग यहाँ पे फ्रिक्वेंटली करने कर लेना है एंड हैंड वॉशिंग के तुम्हें स्टेप्स बिल्कुल याद रख लेने हैं। हैंड वॉशिंग के जो भी स्टेप्स आते हैं फर्स्ट ईयर में तुम कंप्लीटली याद कर लो। इसके साथ साथ soap and water for at least twenty second और alcohol based sanitizer at least twenty second तक तुम्हें वॉश करना है। Don't touch the mouth, nose और eyes with the hands and this will decrease the risk of the transmitting virus. Touch नहीं करना है माउथ को, नोज़ को, आइज़ को हैंड से। अगर वो कंटामिनेटेड हैं तो पहले वॉश करना है ट्वेंटी सेकेंड्स तक, then sanitise करना है, then यहाँ पे तुम टच कर सकते हो एंड डिक्रीज़ कर देगा यहाँ पे ये स्प्रेडिंग को डिक्रीज़ कर देगा। कवर करना है यहाँ पे, cover your coughing, sneezing, then wash hand after all and uh, अपने माउथ को कवर करके रखना। ऑलवेज प्रॉपरली यहाँ पे dispose of the tissue paper that may use to spread. Tissue paper को तो भी तुम्हें प्रॉपरली डिस्पोज कर देना है। वियर करना है मास्क तुम्हें। एंड ये बातें थी हमने जो यहाँ पे डिस्कस कर ली, जो तुम्हें हेल्प करेंगी यहाँ पे इस पर्टिकुलर वायरस को असेस करने में, जानने में। एंड अगर तुम्हारे एग्ज़ाम में भी पूछा जाता है तो कंप्लीट यहाँ पे तुम्हें इसको एक्सप्लेन करने में। I thought मैंने एवरी पॉइंट को यहाँ पे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट था वो यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। थोड़ा सा तुम ये डायग्राम भी डायग्रामेटिक फॉर्म में भी दिखा सकते हो लंग्स वगैरह की, ऐसे जो ड्रॉपलेट्स हैं वो थोड़ी सी ड्रॉपलेट्स बाहर दिखा देनी है, थोड़ी सी यहाँ पे तुम्हें अंदर दिखा देनी कि ऐसे यहाँ पे जा रहे हैं, एक थ्रोट में तुम्हें दिखा देनी है, ऐसे करके तुम्हें थोड़ा डायग्रामेटिक भी हो जाएगा एंड तुम्हारे हंड्रेड परसेंट इस टॉपिक में मार्क्स आने वाले हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है, ऐसी लगातार वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। मिलते हैं एक न्यू वीडियो और न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।